नमस्कार दोस्तों यदि आप महिंदर सिंग धूनी को DRS यानी रिव्यू लेने के मामले में बहुत अच्छा मानते हो तो इस वीडियो को तुरंट लाइक कर दो हम जनना चाहते हैं कि आपको मजधूनी पर कितना भरोसा है भारत और श्री लंका के बीच में चल रहे पांचवे एक दिवसिय मैच में एक बार फिर से महिंदर सिंग धूनी ने अपने अक्लमंदी का नजारा दिखाया दरसल बात श्री लंका की पारी के 33 वे ओव की है जब भारत की तरफ से यादविंदर चहल डाल रहे थे 33 वे ओव की आखिरी गेंद पर बैटिंग कर रहे तरिमाने को आउट करने के लिए एक जोरदार अपील की गई यह अपील LBW के लिए थी पर अमपार ने इसको नौट आउट दे दिया इसके बाद चहल ने रिव्यू लेने के लिए कोहली की तरफ देखा तो कहली ने धूनी से पूछा की क्या यह आउट है क्या हमको रिव्यू लेना चाहिए तो धूनी ने कहा की नहीं मुझे नहीं लगता यह आउट है पर चहल ने कहा की मुझे लगता है यह आउट है उसके बाद विराट कोहली ने धूनी की नहीं मानी और रिव्यू ले लिया पर बेस्ट में नॉट आउट था इसलिए एक बार फिर से महिंदर सिंग धूनी का रिव्यू सही था और विराट कोहली का गलत क्योंकि विरा तक कोहली ने चहल की मानी इसलिए उन्हों ने यह रिव्यू गवा दिया उसके बाद महिंदर सिंग धूनी नाराज भी नजर आए इससे पहले आपको बता दे कि श्री लंका के कप्तान ने टॉस जीत कर पहले बैटिंग करने का निर्नाई लिया था प्रविराट कोहली ने अपनी टीम में चार बदलाव किये थे भारत की शुरुआत बोलिंग में बहुत अच्छी रही और उन्हों ने श्री लंका के तीन बेस्टमेन को मात्र तिरसट रन पर आउट कर दिये और उसके बाद मैथ्यूज और त्रीमाने ने अच्छी वैटिंग की और श्री लंका की पारी को आगे बढ़ाया